जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर। आज है 19 जनवरी 2024 और 19 जनवरी 2024 से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, कॉपी पेन लेकर के बैठिए और जो भी मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं आप उसे नोट कीजिए। आइए देखते हैं आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा, राज्य की स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में सबसे बेस्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य कौन से बने हैं, यानी जो सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन किए हैं। Which are the best performing states in the state startups ranking 2022। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यहां पर देखिए आप, तो गुजरात, कर्नाटक और केरल, ये तीनों राज्य उपरोक्त में से सभी इसका राइट आंसर होगा। इन्हें तीनों राज्य को सबसे बेस्ट राज्य दिया गया है जिन्होंने स्टार्टअप का इकोसिस्टम बहुत अच्छा डेवलप किया है और ये एंटरप्रेन्योर्स के लिए अच्छे राज्य बनाए गए हैं, घोषित किए गए हैं, गुजरात, कर्नाटक और केरल। तो दोस्तों, यहाँ पर ये जो रैंकिंग है, इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है, तो एक department for promotion of industry and internal trade, इसे बोलते हैं उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग। तो इन्होंने इस रिपोर्ट को पेश किया है, स्टार्टअप रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022। इस रिपोर्ट को इन्होंने जारी किया है और इसमें सबसे बेस्ट बेहतरीन प्रदर्शन का अवार्ड तीन राज्यों को दिया गया, गुजरात, कर्नाटक और केरल। इन तीनों का नाम आप याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। देखिए, इसमें टोटल जो 33 यानी हमारे जो राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश को मिला के, तो 33 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश सबने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो इस रैंकिंग की मदद से हमें यह पता चलता है कि कौन सा राज्य या कौन सा यूनियन टेरिटरी इकोसिस्टम अच्छा डेवलप कर रहा है एंटरप्रेन्योर्स के लिए, यानी स्टार्टअप्स के लिए जो अच्छा काम कर रहा है, इस रैंकिंग से हमें पता चलता है। तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को उनके स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र को विकसित करना इसका मकसद है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे रैंकिंग में हम यहाँ पर जानेंगे शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य। तो बेस्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य, उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले राज्य आपको तो पता चल गए, जो शीर्ष प्रदर्शन कर रहे हैं, जो आने वाले समय में उत्कृष्ट हो सकते हैं। तो इसमें पंजाब है, राजस्थान है, तेलंगाना, उड़ीसा और महाराष्ट्र है। जो लीडरशिप कर रहे हैं ये थर्ड कैटेगरी है। पहली कैटेगरी आपने देखा था जिसमें गुजरात को शामिल किया गया था और उसमें कर्नाटक और केरल को शामिल किया, ये सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग है। सेकंड जो कैटेगरी है वो शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य। थर्ड कैटेगरी है नेतृत्व करने वाले राज्य, लीडिंग स्टेट्स हैं, तो उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, एमपी, असम व आंध्र प्रदेश है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिए एम्बिशियस लीडरशिप, महत्वाकांक्षी नेतृत्व करने वाले राज्य में बिहार और हरियाणा को शामिल किया गया है और उभरते हुए स्टार्टअप्स में शामिल किया गया है छत्तीसगढ़, दिल्ली और जम्मू कश्मीर को। तो यहाँ पर आपको ये बात समझ में आ गई, अलग अलग प्रकार से रैंकिंग दी गई है। अब दोस्तों परीक्षा संजीवनी में मैं आपको बताने वाला हूं इंपॉर्टेंट रैंकिंग भारत की विभिन्न स्थानों पर, आइए जानते हैं। तो कल हमने पढ़ा था global fire power military strength ranking के बारे में, और भारत को इसमें कौन सा प्लेस मिला दोस्तों? भारत को इसमें चौथा प्लेस मिला। सबसे पहला प्लेस अमेरिका का है, दूसरा प्लेस रशिया का है और तीसरा प्लेस जो है किसका है, वो है चाइना का, और चौथा प्लेस इंडिया का है। ठीक है, तो आप ये रैंकिंग याद रखिएगा। हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत को एटीएथ रैंक 80 प्लेस मिला है। महिलाओं का सर्वोत्तम शहर कौन सा है? महिलाओं के लिए जो कामकाजी महिलाएं हैं उनके लिए सबसे जो बेस्ट शहर चुना गया दोस्तों वो चेन्नई है। और अभी स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 जारी किया गया, इसमें इंदौर और सूरत को सबसे क्लीनेस्ट सिटी घोषित किया गया है। और सबसे जो टॉप परफॉर्मिंग स्टेट है उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे बताना है, सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म किस स्टेट ने किया है ओवरऑल रैंकिंग में, आपको कमेंट बॉक्स पे इसका आंसर देना है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक 80 है, तो फर्स्ट रैंक पर कौन है? तो फर्स्ट रैंक पे इसमें कई देशों को शामिल किया गया है। इसमें सिंगापुर भी है, जापान भी है, स्पेन भी है, जर्मनी है, इटली है, फ्रांस है। इन्हें संयुक्त रूप से इसमें शामिल किया गया, पहला स्थान दिया गया है। आइए देखते हैं दूसरा इंपॉर्टेंट current affairs, Baramulla stadium जो कि जम्मू कश्मीर में है, इसका नाम अभी बदला गया है। तो इसका नाम बदलकर क्या किया गया है? What has been renamed as a Baramulla stadium that is located in Jammu Kashmir. तो फ्रेंड्स बारामूला जो स्टेडियम है जो जम्मू कश्मीर में है, अब इसका नाम चेंज करके बिपिन रावत स्टेडियम किया गया। क्या किया गया है? बिपिन रावत स्टेडियम किया गया है। ऑप्शंस में भी जान लेते हैं। तो जो वानखेड़े स्टेडियम है कहां पर है? मुंबई में है। कहां पर है? मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम है। ठीक है, ईडन गार्डन कहां पर है? कोलकाता में। कहां पर है? कोलकाता में ईडन गार्डन स्टेडियम है। ठीक है, एम ए चिदम्बरम स्टेडियम कहां पर है? चेन्नई में है। कहां पर है? चेन्नई में। लोकेशन पूछी जा सकती है। तो जो बिपिन रावत स्टेडियम है ये कहां पर? जम्मू कश्मीर में है। इसका अभी बारामूला स्टेडियम का नाम चेंज किया गया, बिपिन रावत स्टेडियम किया गया। देखिए बिपिन रावत कौन थे? तो भारत के सबसे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, सीडीएस थे, जो अब हमारे बीच में नहीं रहे, इनका निधन हो चुका है। यहां पर आप देख पा रहे जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल, तो ये जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा, इनका नाम आपको याद रखना है। तो उत्तरी कश्मीर के बारामूला में जनरल बिपिन रावत स्टेडियम का इन्होंने उद्घाटन किया है।
देखिए जनरल बिपिन रावत जी की बात करें तो बहुत सारे पदों पर इन्होंने कश्मीर में अपनी सर्विसेज दी हैं, ठीक है, और इन्हीं की याद पर अभी स्टेडियम का नाम चेंज किया गया है। यहाँ पे देखिए दिसंबर 2021 में एक बहुत बड़ी घटना हुई थी। दिसंबर 2021 में जनरल बिपिन रावत अपनी पत्नी के साथ और भी उनके साथ बहुत सारे लोग सहयोगी थे, तमिलनाडु के कुन्नूर में वो वहां पर जा रहे थे, तभी हेलीकॉप्टर जो हुआ एक्सीडेंट हुआ, हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, हेलीकॉप्टर का दुर्घटनाग्रस्त हो गया और उसमें उनमें सभी लोगों का निधन हो गया, सभी लोगों की डेथ हो गई, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं भारत के दूसरे नंबर के अभी सीडीएस कौन है, तो आप याद रखिएगा भारत के अभी प्रेजेंट सीडीएस है अनिल चौहान। क्या नाम है इनका? अनिल चौहान। सीडीएस कैसा पद होता है? सीडीएस वो पद होता है जो हमारे सेनाओं को कोऑर्डिनेशन करता है, तीनों सेनाओं को कोऑर्डिनेट करता है, वो पद कहलाता है सीडीएस का, ठीक है। तो यहाँ पर आप सीडीएस जनरल बिपिन रावत जी को देख पा रहे हैं। 8 दिसंबर 2021 में जो हेलीकॉप्टर था वो क्रैश हुआ और इनका निधन हो गया है। दोस्तों बात यहाँ पे बदले हुए नाम की की है, तो परीक्षा संजीवनी में मैं आपको बहुत सारे बदले हुए नाम बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। अयोध्या रेलवे स्टेशन का हाल ही में नाम बदला है, अब ये हो गया अयोध्या धाम जंक्शन। नेक्स्ट है पंजोखरा गांव। पंजोखरा गांव कहाँ पे? हरियाणा में है, इसका नाम बदल के पंजोखरा साहिब किया गया। फिरोजाबाद जो कि यूपी में है, इसका नाम चेंज करके चंद्रनगर किया गया। मुगल गार्डन, इसका नाम चेंज कर अमृत उद्यान हुआ है। अल मिनहाद ये यूएई में है और इसका नाम चेंज करके हिंद शहर किया गया। देखिए जम्मू कश्मीर की बात आई तो जम्मू कश्मीर से संबंधित current affairs को भी डिस्कस करते हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना जो कि 17 सितंबर 2023 को लॉन्च की गई है, इसमें कारीगरों को 5 लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड किया जाएगा पीएम विश्वकर्मा योजना में। तो अगर आपसे पूछूं कि सबसे पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा है जिसने इस योजना को लागू किया है, तो जम्मू कश्मीर पहला यूनियन टेरिटरी है जिसने पीएम विश्वकर्मा योजना को स्टार्ट किया है, यानी लागू किया है। अगर आपसे पूछा जाए कि Gyanodaya express college on wheels, और तो ये कार्यक्रम किसने स्टार्ट किया है? जम्मू कश्मीर में स्टार्ट किया गया है। दोस्तों आप सभी देख रहे हैं daily current affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. लगातार 779 डेज से आपको current affairs पढ़ा रहा हूं और आज है 19 जनवरी 2024। 19 जनवरी 2024 से संबंधित current affairs को हम पढ़ रहे हैं। भारत के जितने भी अखबार हैं, चाहे वो कोई भी Indian Express, the Hindu, Times of India, PIB, सभी अखबारों से ये जो खबर है आपको daily current affairs की प्रदान की जाती है डेली। और दोस्तों हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको क्लास मिलती है, सबसे कम समय में क्लास मिलता है, static gk मिलता है, भारत के सभी एग्जाम्स को हम कवर करते हैं। ये है क्लास की विशेषता और हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन है जिसे आपको हर घर तक पहुंचाना है। अब हर घर current affairs, यानी अब हर बच्चा पढ़ेगा current affairs, क्योंकि current affairs से केवल नंबर नहीं प्राप्त होते, current affairs से आपकी पर्सनालिटी डेवलप होती है। आप देश दुनिया के बारे में जानते हैं। आप ना केवल खुद पढ़ें, आप अपने फैमिली को भी रिकमेंड करें, क्योंकि उन्हें भी पता चलेगा और बेफुजूल टाइम खर्च करने से अच्छा है नॉलेजेबल चीज़ें में इन्वेस्ट करने से आपका दिमाग विकसित होगा और आप सर्वांगीण विकास की तरफ बढ़ेंगे। दोस्तों Studykar Application आप यहां पर देख पा रहे हैं, तो Studykar Application आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिलेगा। इसके अलावा इसकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स पर मिल जाएगी, यहां से आप Studykar Application को डाउनलोड करिएगा। daily current affairs की डेली पीडीएफ यहां पर अपलोड होती है और ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो वहां पर आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ भी आपको मिलेगा। Raja Gupta Current Affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, जिससे आप ज्वाइन कर लीजिएगा और आप यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट्स से जुड़े रह सकते हैं। और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो don't forget to subscribe, like, share and comment, ताकि आपको ऐसे वीडियोस हर वक्त मिलते रहें और घंटी वाला बटन दबा दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा प्रश्न है, विंग्स इंडिया 2024 की शुरुआत कहां पर हुई है? Where has Wings India 2024 started? तो दोस्तों विंग्स इंडिया 2024 कहां पे शुरू हुआ है? हैदराबाद में। कहां पर शुरू हुआ है? हैदराबाद में विंग्स इंडिया 2024 की शुरुआत की गई है। तो एशिया में अब तक का जो सबसे बड़ा यहाँ पर जो कार्यक्रम है, विमानन कार्यक्रम है, जो एविएशन कार्यक्रम है, वो हो रहा है कहां पर? हैदराबाद में हो रहा है। हैदराबाद में हवाई अड्डा है, इसका नाम है बेगमपेट हवाई अड्डा। यहां पर शुरू हुआ एशिया का सबसे बड़ा विमानन कार्यक्रम जो एविएशन इवेंट है, ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। दोस्तों इसका उद्घाटन किसने किया? तो भारत के वर्तमान में सिविल एविएशन मिनिस्टर कौन है? Jyotiraditya Scindia. Jyotiraditya Scindia civil aviation minister है, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य क्या है? यहां पर कोलैबोरेशन को प्रमोट करना और इनोवेशन को प्रमोट करना, ठीक है। थीम क्या रखी गई है? अमृत काल में भारत को विश्व के साथ जोड़ना, ठीक है। सिविल एविएशन सेक्टर को बढ़ाना इसका मकसद है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखते हैं और भी इंपॉर्टेंट current affairs. तो हाल ही में एचएएल के द्वारा प्रदर्शनी में हिंदुस्तान 228 विमान और हेलीकॉप्टर ध्रुव का प्रदर्शन किया जाएगा और 100 से अधिक यहाँ पे देश पार्टिसिपेट करेंगे, 1500 अधिक प्रतिनिधि होंगे, व्यापार प्रतिनिधि होंगे जो इसमें हिस्सा ले रहे हैं और इसका आयोजन 21 जनवरी तक होगा, 21 जनवरी तक इसका आयोजन किया जाएगा। दोस्तों परीक्षा संजीवनी में मेजर नेशनल कॉन्फ्रेंस को पढ़ते हैं जो 2023 में हुए हैं और 2024 में हुए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय युवा सम्मेलन नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ है, तो हाल ही में नासिक में हुआ, महाराष्ट्र में। विश्व कॉफी सम्मेलन कहां पर हुआ? बेंगलुरु में हुआ है। अंतरराष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन ये कहां पर हुआ? ग्वालियर में। सेमिकॉन इंडिया 2023 गांधीनगर में हुआ है। और 10th vibrant Gujarat investor summit ये कहां पर हुआ? गांधीनगर में हुआ है। मत्स्य किसान दिवस सम्मेलन 2023 महाबलीपुरम में हुआ है।
चौथा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा, MP LADS e Sakshi mobile application किसने लॉन्च किया है? Who has launched MP LADS e Sakshi mobile application? तो MP LADS e Sakshi mobile application, MP LADS बोल रहा है तो यहाँ पे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स के लिए, सांसदों के लिए एप्लीकेशन है, ठीक है। क्या है मैं आपको बताता हूं। तो इसे राव इंद्रजीत सिंह ने लॉन्च किया। किसने लॉन्च किया है? राव इंद्रजीत सिंह ने MP LADS e Sakshi mobile application को लॉन्च किया है। आप यहाँ पे राव इंद्रजीत सिंह को देख पा रहे हैं जिन्होंने MP LADS e Sakshi mobile application को लॉन्च किया है। और राव इंद्रजीत सिंह का जो वर्तमान जो इनका पद है वो ये संभाल रहे हैं सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार है, ये संभाल रहे हैं। तो राव इंद्रजीत सिंह राज्य मंत्री हैं। और यहाँ पर इस एप्लीकेशन के माध्यम से क्या होगा, तो जितनी भी परियोजनाएं चलाई जा रही हैं, जितने भी प्रोजेक्ट्स चलाए जा रहे हैं, तो उसे ट्रैक किया जा सकता है, ठीक है। और जो भी सांसद होंगे और उससे रिलेटेड जो अधिकारी होंगे उनके बीच में कम्युनिकेशन का मीडियम होगा, सांसदों को पता चल पाएगा कि कौन सा काम चल रहा है, कौन सा काम रुका हुआ है, क्या प्रोग्रेस हो रही है। तो जितनी भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसका मॉनिटरिंग किया जाएगा इस एप्लीकेशन की मदद से। तो एमपी लेट्स इसलिए यहाँ पे लॉन्च किया गया है। दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन और पोर्टल अभी रिलीज हुए हैं, आइए एक बार उसे भी रिवाइज करते हैं। तो तुअर दाल खरीद पोर्टल अमित शाह जी ने लॉन्च किया है, इसमें किसान जो है अपनी दालों को बेच सकता है। ग्राम मंच एप्लीकेशन किसने स्टार्ट किया है? पंचायती राज मंत्रालय ने। पाट मित्र एप्लीकेशन जूट किसानों के लिए कपड़ा मंत्रालय ने स्टार्ट किया है। मेरा युवा भारत नरेंद्र मोदी जी ने। फ्लड वॉच ऐप केंद्रीय जल आयोग ने लॉन्च किया है। तो कहीं पर भीषण बाढ़ आने वाली है, बहुत बाढ़ आने वाली है, तो पहले ही आपको सूचना मिल जाएगी इस एप्लीकेशन के माध्यम से, और किस प्रकार से आप बचाव कर सकते हैं ये भी आपको फ्लड वॉच एप्लीकेशन में पता चलेगा। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव, पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा, असम वैभव पुरस्कार 2023 हाल ही में किसे दिया गया? Who has been conferred the Assam Vaibhav award 2023? तो असम वैभव अवार्ड जो दिया गया है रंजन गोगोई को दिया गया। किसको दिया गया? रंजन गोगोई को यह अवार्ड दिया गया है, ठीक है। अब ये रंजन गोगोई कौन है? तो भारत के पूर्व सीजेआई रह चुके हैं। प्रेजेंट में सीजेआई 50 नंबर की डी वाई चंद्रचूड़ है। कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ भारत के वर्तमान सीजेआई हैं। अभी शाहरुख खान को क्या मिला है? इंडियन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। किसका मिला है? इंडियन ऑफ द ईयर का अवार्ड इन्हें दिया गया है, ठीक है, ओके। यहां पर जो नेक्स्ट है शीर्ष शीर्षेंदु मुखोपाध्याय को कुवेंपु पुरस्कार दिया गया। कौन सा पुरस्कार दिया गया? कुवेंपु, कुवेंपु पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो बंगाली साहित्य के क्षेत्र में अच्छा काम करते हैं, बंगाली साहित्य के क्षेत्र में काम करते हैं, तो इन्हें पुरस्कार दिया है। बी आर कंबोज को एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार मिला है। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार कृषि अवार्ड है, तो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किसे मिला है? बी आर कंबोज को अवार्ड मिला है।
आइए बढ़ते असम वैभव पुरस्कार के बारे में जानते हैं जिसे रंजन गोगोई ने प्राप्त किया है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं भारत के पूर्व सीजेआई रंजन गोगोई को, तो असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है असम वैभव पुरस्कार। रतन टाटा जी भी इस पुरस्कार से सम्मानित किए जा चुके हैं। तो इसमें इनको क्या मिलेगा? तो इसमें इनको क्या मिलेगा? सर्टिफिकेट मिलेगा, एक पांच लाख रुपए का कैश प्राइज मिलेगा, प्रशस्ति पत्र, प्रमाण पत्र, ये सब मिलेगा असम वैभव पुरस्कार में। देखिए रंजन गोगोई भारत के 46 नंबर के सीजेआई रह चुके हैं और ये पूर्वोत्तर में ये पद संभालने वाले पहले सीजे थे, पहले न्यायाधीश थे। देखिए इसके अलावा दोस्तों असम वैभव के अलावा एक और पुरस्कार दिया जाता है जिसे बोलते हैं असम सौरभ। ये दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ठीक है, दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। और सौरभ पुरस्कार चार व्यक्तियों को दिया गया। किसको मिला है? चार लोगों को सौरभ पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से हैं मैं आपको बता देता हूं जिन्हें सौरभ पुरस्कार मिला है, और चार लोगों को चार लाख रुपए का कैश प्राइज मिला है। तो पहले यहां पर आप देखें, सबसे पहले कौन है? हिमा दास, आप सभी जानते हैं एथलेटिक्स से इनका संबंध है। कला और संस्कृति से डॉक्टर किशन चंद नौरियाल, एल्विस अली हजारिका को तैराकी के क्षेत्र में, नदीराम देवरी तो ये तिवा नृत्य के क्षेत्र में इन्हें असम सौरभ पुरस्कार मिला है। अब देखिए असम का तीसरा सर्वोच्च सम्मान है असम गौरव। तो असम वैभव, असम सौरभ और असम गौरव। तो असम गौरव तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो कि असम के असम राज्य के द्वारा दिया जाता है। इसमें सत्रह लोगों को दिया गया, मैं पूरे सत्रह नाम तो आपको नहीं बताऊंगा, महत्वपूर्ण बता रहा हूं। और इसमें तीन लाख रुपए की कैश प्राइज मिलती है। तो सबसे पहले में पांच लाख था जिसमें असम वैभव सम्मान था, और असम सौरभ में चार लाख और असम गौरव में तीन लाख, एक एक लाख रुपए कम हो रहा है। तो इसमें जो प्रमुख विजेता है वो है नीलम दत्ता, जैविक खेती के लिए इन्हें मिला है। रं, यहाँ पे रंजीत गोगोई हैं, लोक और बिहू नृत्य प्रतिपादक हैं। पार्वती बरुआ की बात करें तो पशु संरक्षण गतिविधि के लिए मिला है। देबुजीत चियंगामाई साउंड इंजीनियर इन्हें मिला है। और द्रोणो भुयान ओजा पाली के क्षेत्र के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया। दोस्तों आज के नॉलेज की फैक्ट्री में मैं आपको भारत के क्लासिकल डांसेस बता रहा हूं, जो मैंने ऑफिशियल साइट चेक किया है, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, संस्कृति मंत्रालय में टोटल नाइन क्लासिकल डांसेस बताए गए हैं। तो उसको यहाँ पे डिस्कस करते क्वेश्चन पूछा जाता है। नौ क्लासिकल डांसेस हैं। तो भरतनाट्यम तमिलनाडु में, ठीक है, तो ऐसे इसको याद करना तो बहुत आसान है। भरत राम जी के भाई थे और वो जो राम से मिलने के लिए आपको पता है कि कितने सालों तक इंतजार किए, तो राम से मिलने के लिए आप ऐसे भरतनाट्यम तमिलनाडु याद रखिएगा।
कथक की बात करें तो उत्तर भारत में होता है, उत्तर पश्चिम और मध्य भारत खासकर यूपी में आप याद रखिएगा कथक है। कथक कली की बात करें तो केरल है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश में, ओडिसी ओडिशा में, मणिपुरी मणिपुर में, मोहिनीअट्टम केरल में, और सत्रिया असम में, और छऊ आप याद रखिएगा ये उड़ीसा झारखंड वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। तो ये टोटल मैंने आपको नाइन क्लासिकल डांसेस इंडिया के बताए हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, छठा प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा। भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम पीएसयू का सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बना है? Which company has become the most valuable company in public sector undertaking? PSU का सबसे जो मूल्यवान कंपनी बना है वो एलआईसी है। एलआईसी यहां पर याद रखिएगा लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन इसका राइट आंसर है। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन में यहां पर एसबीआई को उसने पीछे छोड़ दिया है। तो जो भारतीय जीवन बीमा निगम है इसने बाजार पूंजीकरण यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन में एसबीआई को पीछे छोड़ा है और एलआईसी का जो मार्केट कैपिटल ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये पांच दशमलव आठ लाख करोड़ कितना है, 5.8 लाख करोड़ रुपए के पार इनका मार्केट कैपिटलाइजेशन हो गया है और पिछले लास्ट के छह मंथ में इन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। एलआईसी की बात कर लेते हैं तो एलआईसी का मुख्यालय कहां पर है दोस्तों? मुंबई महाराष्ट्र में। सिद्धार्थ मोहंती वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। एक सितंबर 1956 को इसकी स्थापना हुई है और भारत की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी एलआईसी है। इसके अलावा मैंने आपको current affairs में बताया था कि एस एंड पी ग्लोबल ने एक रिपोर्ट पेश की थी। बीमा रिपोर्ट में एलआईसी पूरी दुनिया में चौथे स्थान पर है और देश की सबसे बड़ी निवेशक कंपनी भी है। और एलआईसी का जो टोटल यहाँ पर बताएं रिजर्व कितना है तो 503.7 अरब डॉलर है। चलिए सेवन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वीरा राणा किस राज्य की हाल ही में मुख्य सचिव बनी है? Veera Rana has become the chief secretary of which state? तो वीरा राणा आप याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है मध्य प्रदेश, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश राज्य की मुख्य सचिव कौन बनी है? वीरा राणा बनी है, ठीक है। देखिए यहाँ पे बात करते हो छत्तीसगढ़ में अभी एक योजना स्टार्ट हुई है, रामलला दर्शन योजना। रामलला दर्शन योजना कहाँ पे स्टार्ट हुई है? ठीक है, ये कहाँ पे स्टार्ट हुई? छत्तीसगढ़ में स्टार्ट हुई है। राजस्थान में राइट टू हेल्थ क्या है? राजस्थान में राइट टू हेल्थ आपको याद रखना है, स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है राइट टू हेल्थ। उत्तर प्रदेश में नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना स्टार्ट हुई है, ठीक है। तो सारी योजनाएं आपको याद होनी चाहिए, मैं इसलिए बार बार रिवाइज कराता हूँ। तो मध्य प्रदेश की चीफ सेक्रेटरी बनी जो कि महिला है, वीरा राणा, आपको याद रखना है। तो आप यहाँ पे वीरा राणा की इमेज देख पा रहे हैं। तो मध्य प्रदेश की चीफ सेक्रेटरी बनाई गई हैं और अभी तक की एडिशनल सेक्रेटरी का प्रभार संभाल रही थी, अब इन्हें मुख्य सचिव बनाया गया है। अगर आपसे पूछा जाए राणा मध्य प्रदेश की किस नंबर की मुख्य सचिव है, तो दूसरी महिला मुख्य सचिव है, ठीक है। और पहली महिला मुख्य सचिव थी निर्मला बूच।
मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव है निर्मला बूच, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पे वीरा राणा की बात करें तो 1988 बैच की आईएएस ऑफिसर है। दोस्तों महत्वपूर्ण नियुक्तियों को बात करें तो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट में अगर आपसे पूछा जाए कि डब्ल्यूटीओ में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर कौन बनाए गए तो इनका नाम है सेंथिल पांडियन सी। इंद्रमणि पांडे बिम्स्टेक के महासचिव बने, सीआईएसएफ की महानिदेशक नीना सिंह बनी है पहली महिला यहाँ पर जो कि सीआईएसएफ की महानिदेशक बनी है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन प्रमोद अग्रवाल हैं। महेश्वर दयाल की बात करें तो जेल महानिदेशक बनाए गए हैं। दोस्तों परीक्षा संजीवनी में मध्य प्रदेश से रिलेटेड current affairs को डिस्कस करते हैं तो रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना कहाँ पे स्टार्ट हुआ है? ये एमपी में स्टार्ट हुआ है। एमपी के दो डिप्टी सीएम बने हैं, पहला नाम है जगदीश देवड़ा और दूसरे राजेंद्र शुक्ला। नरेंद्र सिंह तोमर विधानसभा के अध्यक्ष बने एमपी में। संगीत की नगरी ग्वालियर शहर को घोषित किया गया है और भारत का सबसे बड़ा जो टाइगर रिजर्व है दमोह में स्थापित किया गया है। एमपी में टोटल साठ टाइगर रिजर्व हो गए हैं। कितने हो गए? टोटल साठ टाइगर रिजर्व एमपी में हो गए हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि पूरे भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सू रेडफर्न आईसीसी की पहली महिला न्यूट्रल अंपायर बनी है, उनका संबंध किस देश से है? Sue Redfern has become the ICC first female neutral umpire, she belongs to which state, which country? तो दोस्तों आप याद रखिएगा इनका संबंध किस देश से है? इंग्लैंड देश से है। पहली बात तो आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा ये न्यूट्रल अंपायर होता क्या है? तो न्यूट्रल अंपायर ऐसा अंपायर होता है जैसे मान लीजिए कि भारत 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 और पाकिस्तान का मैच चल रहा है, तो भारत पाकिस्तान का मैच चल रहा है तो कोई भी ऐसा अंपायर इसमें नहीं होगा जो भारत से बिलोंग करता है पाकिस्तान से बिलोंग करता है। दोनों देशों से अलग किसी और देश का अंपायर होता है उसे हम बोलते हैं न्यूट्रल अंपायर। समझ गए आप? तो ये पहली न्यूट्रल अंपायर बनी गई है, बनाई गई है सू रेडफर्न। तो ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के बीच में अभी महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय सीरीज में ये आईसीसी के द्वारा अपॉइंट की गई है और पहली न्यूट्रल अंपायर है सू रेडफर्न। क्या नाम है इनका? सू रेडफर्न, आपको याद रखना है। दोस्तों बात यहाँ पे महिलाओं की आई है तो प्रथम महिलाओं को डिस्कस करते हैं। तो पहला आप देखिए मनीषा पाणी, रिवाइज करते हैं तो अगर आपसे पूछूं कि भारत की पहली एडीसी महिला सहायक डी कैम्प कौन बनी है? उड़ीसा राज्य से बिलोंग करती मनीषा पाणी, ठीक है। दिशा नाइक की हम बात करें तो देश की पहली एयरपोर्ट में महिला फाइटर, महिला फायर फाइटर बनी है। जेएनयू की कुलपति कौन है? ये है शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित, पहली जेएनयू की कुलपति हैं। जम्मू कश्मीर की पहली महिला बस चालक पूजा देवी हैं। अगर आपसे पूछा जाए भावना कांत ने क्या ऐसा अचीवमेंट हासिल किया है तो भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट कौन है? भावना कांत है। लिखिएगा सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट।
आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, महतारी वंदन योजना किस राज्य में शुरू हुआ है? Mahatari Vandan Yojana has been launch in which state? दोस्तों अगर आपको महतारी देखने को मिले तो महतारी मतलब माता बोला जाता है, तो ये छत्तीसगढ़ में, कहां पर? छत्तीसगढ़ में महतारी, आप याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ में महतारी वंदन योजना शुभारंभ किया गया। देखिए यहां पर बिहार राज्य में एक योजना स्टार्ट हुई है, हर घर गंगा जल योजना, हर घर गंगा जल पहुंचाया जाएगा। ये स्कीम कहां पे स्टार्ट की गई है? बिहार में स्टार्ट की गई है, ठीक है। और मध्य प्रदेश में अभी जो योजना स्टार्ट की गई है, रानी दुर्गावती श्री अन्न योजना, रानी दुर्गावती श्री अन्न योजना कहाँ पे स्टार्ट किया गया है? ये एमपी में स्टार्ट किया गया है, लिखिएगा, ठीक है, अन्न योजना, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि कर्नाटक में कौन सी योजना स्टार्ट हुई, तो गृह लक्ष्मी योजना, गृह लक्ष्मी योजना कहाँ पे स्टार्ट हुई है? कर्नाटक में। गृह लक्ष्मी योजना, गृह लक्ष्मी योजना कहाँ पे स्टार्ट हुई है? कर्नाटक में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गृह लक्ष्मी योजना के तहत जो यहाँ की जो घर की जो महिला होंगी, जो यहाँ की सबसे बड़ी महिला होंगी, उनको हर महीने पैसा दिया जाएगा जो घर संभाल रही होंगी, ठीक है। अब दोस्तों इस योजना के तहत क्या होगा, तो महतारी योजना के तहत हर महीने महिलाओं को जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में स्टार्ट किया गया लाडली बहना योजना, उसी तर्ज पे यहाँ पर छत्तीसगढ़ में स्टार्ट किया गया है। यहाँ पे हर महीने महिलाओं को एक हजार रुपये प्रदान किया जाएगा। योजना का लाभ उठाने के लिए आपको छत्तीसगढ़ का निवासी होना अनिवार्य है। योजना का लाभ सिर्फ छत्तीसगढ़ की विवाहित महिलाएं ही उठा सकती है, यानी जो शादीशुदा है, ठीक है। लाभार्थी महिलाओं के परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम होनी चाहिए और महिलाओं की एज तेईस से साठ के बीच में होनी चाहिए। इस योजना का फायदा जो अनाथ हैं, जो विधवा हैं या फिर जिनके पति ने उनको छोड़ दिया है, अबेंडेंड वुमेन है, उन सबको यहाँ पर क्या किया जाएगा, उन सबको इसका लाभ दिया जाएगा। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने रहा। टी ट्वेंटी में पांच शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? Who has become the first batsman to score five centuries in T twenty. तो कल आपने तो मैच देखा होगा जिसमें रोहित शर्मा ने धुआंधार पारी खेली अफगानिस्तान के खिलाफ। तो रोहित शर्मा यहाँ पे पांच टी ट्वेंटी शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। अफगानिस्तान के खिलाफ इन्होंने पांचवा शतक ठोका है टी ट्वेंटी में, ठीक है। तो रोहित ने ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैक्सवेल और भारत के सूर्य कुमार यादव स्काई का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिनके नाम चार चार टी ट्वेंटी हंड्रेड है, ठीक है। और पाकिस्तान के बाबर आजम के पास तीन शतक है। तो यहाँ पे इन्हों, इनका सबका रिकॉर्ड तोड़ा है। दोस्तों परीक्षा संजीवनी में स्पोर्ट्स current affairs को डिस्कस करते हैं। तो दिसंबर 2023 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया? तो दीप्ति शर्मा को चुना गया, जो कि इंडियन है। और पेट कमिंस की बात करें तो बॉलर है, कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के बॉलर है।
अगर आपसे पूछा जाए बीच गेम्स को किसने जीता है, तो बीच गेम्स 2024 में एमपी ने पहला स्थान हासिल किया। पहली बार बीच गेम्स हुआ था दीव में हुआ था। कहां पर? दीव में इसका आयोजन किया गया। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे 10 महत्वपूर्ण current affairs खत्म होते हैं केवल 25 से 27 मिनट में। अब मैं आपको जो देता हूँ एडिशनल है, अतिरिक्त है, ठीक है। अगर आप 10 current affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप यहीं पढ़े, बाकी मैं आपको बूस्टर देता हूं तो आप इसे जरूर कवर करें। तो 10 मिनट में हम यहाँ पे 35 क्वेश्चन कवर करेंगे। देखिएगा किस रफ्तार से करेंगे, आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा। जो नए बच्चे हैं उनको यहाँ पे क्या सीखने को मिलता है, पुराने बच्चे तो उनको बहुत एंजॉय करते हैं, इस प्रकार से रैपिड राउंड में इतने सारे प्रश्न सीखने को मिलते हैं। विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो मार्केटा वोंद्रोसोवा ने जीता है। किसने जीता है? मार्केटा वोंद्रोसोवा ने विंबलडन ओपन को जीता है। विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस ये 2023 कब मनाया जाता है? तो 17 जुलाई को विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया जाता है। दलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? तो साउथ रीजन ने जीता, वेस्ट रीजन को हरा करके। किसको हरा करके? वेस्ट रीजन को हरा करके यहाँ पे दलीप ट्रॉफी जो कि क्रिकेट टूर्नामेंट है। किस देश ने विश्व का पहला मीथेन ईंधन वाला अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये चाइना है जिसने मीथेन ईंधन वाला यहाँ पे रॉकेट लॉन्च किया। ओमान चंडी का निधन हो गया, वे किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो केरल के पूर्व मुख्यमंत्री थे, हाल ही में इनका निधन हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस मनाया जाता है। ग्रामीण आवास न्याय योजना किस राज्य ने स्टार्ट किया है? तो ग्रामीण आवास न्याय योजना छत्तीसगढ़ में स्टार्ट किया। कहां पर? छत्तीसगढ़ में ग्रामीण आवास न्याय योजना का शुभारंभ किया गया। गजय कोथा अभियान किस राज्य में शुरू किया गया? तो असम राज्य में गजय कोथा अभियान शुरू किया गया। बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 के अनुसार भारत में 15 साल में कितने गरीबी से बाहर आए? तो 415 मिलियन यहाँ पे गरीबी से बाहर आए हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहां पर पीएम मित्रा पार्क का उद्घाटन किया है? तो अमरावती में इसका उद्घाटन किया है। दोस्तों 18 जनवरी के current affairs का यहाँ पर रिवीजन करेंगे जो आपने कल current affairs पढ़ा था। आइए देखते हैं आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। तो नौवें नंबर के भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहां पर शुरू हुआ है? फरीदाबाद हरियाणा में स्टार्ट हुआ है। ग्लोबल फायर पावर के अनुसार सैन्य क्षमता के मामले में भारत किस प्लेस पर आता है? तो सैन्य क्षमता के मामले में भारत चौथे स्थान पर आता है। केंद्र सरकार के द्वारा 2030 तक सड़क दुर्घटना में होने वाली आकस्मिक मृत्यु को कितने प्रतिशत कम करने का टारगेट है? तो 50% कर, कम करने का टारगेट रखा गया है। चौंतीस साल के बाद ग्रैंड स्लैम में किसी वरीयता प्राप्त खिलाड़ी को हराने वाले भारतीय पुरुष टेनिस खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इनका नाम है सुमित नागल।
नेक्स्ट है, किस भाषा को भारत की नौवीं शास्त्र, शास्त्रीय भाषा क्लासिकल लैंग्वेज बनाया गया है? तो ये फारसी है। क्या है? फारसी। उत्तर प्रदेश में सौर ऊर्जा संचालित नाव किस नदी पे चलेगी? तो ये सरयू नदी पे चलेगी। नेक्स्ट है, ऑक्सफोर्ड के वैज्ञानिकों ने किस बीमारी के लिए ChAdOx Nipah V vaccine का मानव परीक्षण शुरू किया है? तो नीपा वायरस के खिलाफ इसका परीक्षण किया है। मवेशियों का त्योहार कनुमा ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो तेलंगाना राज्य में कनुमा मनाया जाता है। मदुरै जल्लीकट्टू स्टेडियम का उद्घाटन किस राज्य में किया जाएगा? तो जल्लीकट्टू की जब भी बात आएगी तमिलनाडु में आराम से टिक कर दीजिए। भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद है। ठीक है, माफ कीजिएगा, रमेश बाबू प्रज्ञान आनंद, रमेश बाबू बाबू ए ऑप्शन सही है। दोस्तों हिस्ट्री के महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पे कवर करेंगे। पांच महत्वपूर्ण lucent gk के प्रश्न हैं, आइए देखते हैं। हर एक वंश के किस शासक को कुड़िक कहा जाता था? तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। अजात शत्रु को कुड़िक कहा जाता था। किस शासक ने गंगा एवं नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी? Which ruler established a city called Pataliputra at the confluence of Ganga and Son? तो उदयन ने इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट है, 333 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु कहां पर हुई थी? तो इसकी मृत्यु बेबीलोन में हुई थी। कहां पर? बेबीलोन में। पाली ग्रंथों में गांव की मुखिया को क्या कहा जाता था? What is the head of village called in the Pali text? तो इसे भोजक या फिर ग्राम भोजक कहा जाता था। नंद वंश का संस्थापक कौन था? Who was the founder of Nanda dynasty? तो महापद्मानंद नंद वंश के संस्थापक थे। दोस्तों 19 जनवरी के current affairs का आखिरी में टेस्ट होता है, रोज टेस्ट होता है। ये टेस्ट इसलिए लिया जाता है ताकि ये पता चल सके कि आपने कितने अच्छे से current affairs को कवर किया है। तो आइए देखते हैं, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सी रैंक मिली? भारत इसमें 80 प्लेस पर है। ईडन गार्डन स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में है। पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला यहाँ पर पहला जो केंद्र शासित प्रदेश, ये यूनियन टेरिटरी मिसप्रिंट है, ये कौन सा? जम्मू कश्मीर है। राष्ट्रीय युवा सम्मेलन 2024 कहां पर आयोजित हुआ? तो मैंने आपको पढ़ाया, ये नासिक में आयोजित हुआ है। ठीक है, तुअर दाल खरीद पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो अमित शाह जी ने तुअर दाल खरीद पोर्टल लॉन्च किया है। भरतनाट्यम किस राज्य से रिलेटेड है? तो इसका संबंध तमिलनाडु राज्य से है। एलआईसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1956 में एलआईसी की स्थापना हुई है। मंगूभाई सी पटेल किस राज्य के गवर्नर है? तो मंगूभाई पटेल मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं। पहली महिला सहायक डी कैंप एडीसी कौन अपॉइंट हुई है? तो इनका क्या नाम है? मनीषा पाणी। क्या नाम है? मनीषा पाणी। बीच गेम्स 2024 में सबसे पहला स्थान किसने हासिल किया है? तो मध्य प्रदेश ने सबसे पहला स्थान हासिल किया है पहले बीच गेम्स में। दोस्तों आज का सवाल जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, विंग्स इंडिया 2024 की शुरुआत कहां से हुई है? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। दोस्तों कल मैंने जो कमेंट पूछा था तो यहाँ पे अनु वोशने ने इसमें बताया है जलीकट्टू फेस्टिवल के बारे में, इन्होंने डिटेल से लिखा है, आप स्क्रीनशॉट लेकर के इनके बारे में पढ़ सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर आप देखें, आपको इनके बारे में बताना ये कौन है, इनके बारे में आपको तीन से चार लाइनें लिखनी है। सबसे बेस्ट कमेंट को कल मैं यहाँ पर पिक करूंगा। दोस्तों ईयरली बुक यहाँ पे लॉन्च हो गई है, पूरे एक साल की current affairs की ईयर बुक, जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में monthly current affairs e book launch हो गई है। अभी यहाँ पे अर्धवार्षिक यानी छह महीने की current affairs की ई बुक भी मैं ला रहा हूँ, लास्ट सिक्स मंथ्स के current affairs की, उसे भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा Studykar Application से। Studykar Application आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। इसके अलावा आपको इसका लिंक हमारे कमेंट बॉक्स पर भी पिन किया गया है, ठीक है। और दोस्तों Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर आपने अभी ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन करिएगा इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए, इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स के लिए, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस के लिए। रात को आठ बजे current affairs का टेस्ट भी होता है, जो भी आप पढ़ते हैं daily current affairs, और सुबह नौ बजे static gk का टेस्ट होता है। दोनों टेस्ट दीजिए टेलीग्राम पर। और एप्लीकेशन में आप सभी रिक्वेस्ट कर रहे थे टेस्ट चालू करने के लिए, तो एप्लीकेशन में हम यहाँ पर टेस्ट स्टार्ट कर देंगे, संभवतः आपकी रेगुलरली कल से टेस्ट स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। Raja Gupta अंडरस्कोर ऑफिशियल मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, आप मुझे यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, आप डायरेक्टली यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलने का समय हो गया है, मिलते हैं कल फिर इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने सपनों के लिए दिन रात एक कर दीजिए, जी जान लगा दीजिए और अपने आप से जो आपने वादा किया है जब तक आप उसे पूरा नहीं कर लेते तब तक आपको पीछे नहीं हटना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं, बाय बाय।